आप सबका हिस्टॉरिय अबाट चैनल में एक बर फिर स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे कोलोनियल वाइज इस यह राइज आप मॉडबेस्ट और हिस्ट्री ऑफ यूरॉप के बच्चे जो पेपर पढ़ रहे हैं 1500-1850 वालों बहुत इंपोर्टेंट है देखते हैं कोलोनियल वाइज इस क्या थी क्यों करी चारी थी इसका रोल क्या था तो लेट्स के स्टार्ट अगरम बात करते हैं यह बेसिकली आप दिखोगे कोलोनियल वाइज मतलब जब 15th century में यूरॉप कही ना कहीं एक ऐसी चीज ऐसा कि international trade बहारी लोगों से trade करना commercial activity करना जहां बहुत सारी maritime activity पानी के दो आरा बहुत सारी geographical discoveries अग ऐसा क्यों क्योंकि जब बात करते हैं basically इस time period थोड़ी सी history भी पता होने चाहिए जो को समझने पड़ेगी इस time period अगरम यूरॉप देखे तो यूरॉप में जो यह आपका इस अमचली अफ्रीका है और यह यूरॉप इसके बीच में Mediterranean Sea अब आरप और Christians इन दोनों के बीच में continuously बहुत जादा लडाइयां लडाइयां होने के कारण जितने भी spices थे वह इनको मिलते थे इस से basically इंको मिलते थे इंडिया से इंडिया से इंडिया से spices आने बंद हो गए क्योंकि यही ट्रेट चलता था सिर्क रूट प्रेड आप सबको पता होगा अब इस सिर्क रूट रेड होने किसे खतम होने के कारण अब Europeans basically West Europe Britain German Spain इकी इन लोगों को हुआ कि इनको मसाले चाहिए चाहिए तो यह दूसरा रस्ता ढूंदे ने चाहते थे समय हो लोगों को पता था कि Africa Cape of Good Hope से जाते हुए इंडिया को जा बिल्कुल एड़ पे एक रस्ता है जो इंडिया में जा सकता है बट नव एवरिफिंग सब इसको ढूंदने की कोशिश में तो धम इसी को इसलिए कहते हैं जो डिस्कवरी डिस्कवरी और दी एज ऑफ एक्स्पोरेशन की जब नई चीज नई चीज यह दूंदने को निकले तो सबसे पहले फ्रेडिन और मागलें होते हैं 1519-1522 में जो पहले एक्स्पेडिशन करते हैं अट्लांटिक टू पैसिफिक्स ओशन जो आपका यहां पर यहां से यहां जो आने वाले पहले इंसान थे वो थे फ्रेडिन और मागलें अब जैसे कि आपको चीज थोटी सी बात से ही समझ में आ रही होगी कि को नोलियर वोईजस क्यों करी जा रही तो बेसिकली यह सारी शुरूबात होती है आई बेरियन पेननसुला इबेरियन पेननसुला जो यूरोप के बिल्कुल दो एंड में दो स्टेट्स हैं पॉर्चुबल और स्पेंग दो चोटी स्टेट इन से हम आई ब बाद में Adam Smith बहुत ब्लेट में जाके एक्स्पोरेशन और इसब होने के बाद थेओरी जेते हैं कि जो केप अब बताया कि आफ्रीका के बिल्कुल कोने में लगता है वहां से दो मोस्ट इंपॉर्टेंट इवेंट्स लोगों के अंदर एक थाना कि कि पुड़ोप पुंचे दर महां से होगा वा से हमारी सब कुछ शुरुबात होगी तो कहते कि पहला तो आप देखिए कि को लिल वाइज इसकोवरी और हम दुबारा एक कनेक्टेट हो गए और यहीं के आप गुड़ोप से माना जाता है जो पैललिथिक मेसोलिथिक नियोलिथिक पीपल थे तो वहीं यहीं लोग यहां से एक्सप्लोर करते हुए दूसरी स्टेट्स में पहुंचे तो इससे सम्धिंग हिस्ट्री ऑफ मैनकाइड के लिए बहुत इंपॉर्टेंड है डी के फी दो इस त्योरी में बहुत रत्र कम्या हैं और आगे हम चलके देखेंगे कैसे इसको अलग तरीके से भी देखा जा सकता है और जब हम पूरे वर्ल्ड में होने लगा और पूरी जो एकॉनमी थी वो कहीं ना कहीं एक कंप्लीट एजन होल बनके नजर आने लगी अब हमें ज जो अब लोग क्या करने लगें मॉनापली स्पेसिफिकली एक ची मडिटरीन ट्रेड रोका जा रहा था और मुझी ट्रेड को रोकने का कारण क्या था मॉनापली ही सबसे बड़ा कारण था यह लोग चाहते थैं कि हमारा दामपत्य चले हम लोगों में स्यामी लोग इतने भी ऐसे लेवरेंट जितने भी चीजें होंगी कुछी लोग कुछी मोर्चंट्स लेके आएंगे तो वह बहुत महंगा बेच रहते जो वेस्टन यूरोपीन कंट्रीज को मनजूर नहीं था जीवी स्कैमल बात करते हैं कि अगर हम गौमूट अप मोंट इसमें अब बात करते हैं कि एक नहीं था इसे पता है अपनी आंसर्स में इस्टोर्यग्रफिय बहुत जरूरी होती है जीवी स्कैमल बात करते हैं कोई एक मोटिव नहीं था बहुत सारे मोटिव थे इस European in colonization को लेकि आने थे सबसे बड़ी बात पर हम मानते हैं 3g's अगर आप कहीं भी किसी वेबसाइट पर पढ़ेंगे तो यह तो यह तो हम अपना अपना रिलिजन को नहीं साथ में यूरोप को एक्सपांशन और यूरोप की स्टेट इस हाइए स्टेट स्टेट स्ने काने निकले हैं और गोल्ड की हमें गोल्ड चाहिए पैसा स्टेट इस मनीवेल्ट तो इस सम्टिंग माना जाता था यहीं तीन बीजन से जिसे सब कुछ निकल रहा है मेडिटरेनियन जिस से आइबेरियन पेनिसूला निकलते हैं स्पेन और नॉर्थ आफ्रीका कॉंकर करते हुए पॉर्चुगल इस्लाम को कुरूसेट्स को बहुत बाहर है रहाती है फिफ 14 15 इस से अम देखें एक नई डिवलपमेंट शुरू होती चारे थी पॉर्चुगी इस में कही न कहीं देख रहे है Maritime Reconcious भी हो रहा है Maritime Reconcious or Reconquesta अब एक चीज़ कॉंकर करके जब दुबारा री कॉंकर की जाती है that is Reconquesta and this is a time period मूर्स ने बहुत थक हम लिखते हैं Mediterranean और बहुत सारा लांड जो था वो चैप्चर कर लिया था अब नौ वें धीस पीपल coming out with the age of exploration जब का age of exploration है वो लानी का परपस ही था कि वह दुबारा इनको Reconquer करना चाह रहे थे दो ऐसे में वो मूरिश एंक्लेव और गरनाडा के खिलाफ लड़ते हैं बट हम देखिए फाइट बहुत चाहदा तेज़ चलती रहती है मुश्रीम दूलर्स के लिए और वो री कॉंक्वेस्ट करने की रखते है इस्टॉरी इस्टॉरियंस है वो कही ना कहीं प्रिंस हेंरी नेविगेटर को मानते हैं एजन आर्किटेक्ट ऑफ दी में मैरिटाइम इस्पोरेशन करने के लिए एंडरी क्योंकि इन्होंने मैं निकाले इन्होंने बताया कि कैसे एक नई एक्स्पोरेशन और एक नया रुख बनाया जा सत्यार अब स्कॉलर्स यह बात मांते हैं कि कहीं ना कहीं हम लोग जो कॉश्चन करने हैं मोटिस को कुछ इसमें कुछ कुश्चन हैं जो हमने समझने पड़ेंगे मुनाकी कही ना कहीं जो थी एक्सटर्नली यहां पे कर रहे थी मतलब कभी मुनाकी ने सीधा जाके नहीं का कि हम पैसा देती और आप जो मुनाकी कर रहे थी बट कभी भी इन्होंने सीधा ने दिया है somehow they have overlooked this कि अभी भी भी इन्होंने प्रॉपर ध्यान नहीं दिया था हम देखते हैं पिंस हें री जो पॉर्चिक इस थे इन्होंने वेस्टन आफ्रीकन पॉस्ट्राइब वेस्टन आफ्रीकन अफ्रीका था था इन्दिस संथिंग इंडिया बहुत स्पूरे इस्पूरे को वेल्थ समिशन और लोगों को मेशा मोटीविट किया बट साउथ अफ्री सोरा में से पता चलता है कि बेसिकली गोल्ड यहां पे बहुत था ठीक है और क्याप्चर करने का जो इनका आइडिया था यह दो में मोटिफ थे जिनकी कारण यह इनको क्याप्चर करना चाह रहे 15th century में आप देखोगे के style और canary island बहुत important बन जाते हैं इसको अक्विजन के अब साथ की साथ इस टाइम पीड़ पर अगर हम बात करें धरम को प्रगट कर पाए और धरम को आगे समझा पाए next is gold gold में क्या था गोल डस एवरी बड़ी वांट जैसे कि वेस्टन आफ्रीका प्रिंस हैंवरी कोस्ट लाइन को ढूंड रहे थे तो ऐसे ही सब को क्या चाहिए था गोल्ड चाहिए था हम देख रहे हैं कहीं लोग इ इसनों पर हमारा नाम हो सके तो यह इश्वर के शेतर में गोड़ गोल्ड ग्लोरी इस त्री जीज़ा इंपॉर्टेंट जो स्कॉलर्स मानते हैं कि इन जात्राओं के उदेशे रहे हैं अब जी एश्पैरी क्या मानते हैं जो क्योटा था यही सब चीजें यह सब 14-15 में को बेटा पॉचिज नहीं राते हैं तो वहीं से एक क्रूसेट की जीव अब हमें आगे और लोगों को हराना है और मुस्लिम्स को अराना और अपना धर्म को आगे चलाना है यह इससे मानते की शुरुवात होती है और कही नहीं पर इस से दो यह ग्रिशे सा वैसे उनिकरे की लेता है यह तैसे कि हमने बात की थी बचों प्रिंस हेंरी जो है जिन्हों ने ऊपनि अप बड़ा ध्यान रहां तो उन्होंने काफी सारे it's not something उन्होंने Christianity worship of Christianity को भी लिया क्योंकि कोई भी इस time period पे जिस टाइब का Church का system था Church इतना powerful था कि अगर आपको कोई भी reformation या कोई भी law कोई भी सब्सक्राइब कोई भी इनके कारण बन रहे थे तो internal politics यहां पर हो रही थी बहुत जादा कुछ personal factors भी थे जब आप देखोगे कि Atlantic coast of Africa में इस सारी चीज़े इस नॉमलाइज होते जारी सेंस आप देखोगे military expansion nobility को दिया जा रहा था धीरे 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 expand होते होते royal treasury बहुत था तक expand कर दिए royal treasury जब यह चीदे चीदे धीरे expand करते गए अफ्रीका somewhere is known for its goal Africa to be angry basically Africa ढूंने का कारण यह था अफ्रीका की पूरा west coastline पश्चिमी जोसकी coastline है जो आपको मिलती है इस मालीजे आफ्रीका है तो इस पूर और यह आपका पश्चिम है तो इसको पूरे को evaluate करते हैं और जो तने भी इसके trade की possibility is a commercial strength gold को लाते हैं दो हैंगी ने इस पे बहुत बड़ा impact पड़ता है well after that they come to know कि कहां पे इंडिया है कहां पे political possible map है अगर आप कहीं भी पुराने माप से कि तो पहले माना जाता था जो वो एक चाय की प्याले की तरह है लाइक दिस पूरा गोल नहीं मना जाता था ना की तो फ्लाट तो सम्वे और उसमें आपको पूरे वर्ल्ड में अमेरिका कहीं था ही नहीं इस ओनली पिदर कॉलम्बस दिस्कावरी इंड़ 1492 हमें पता चलता है कि यह सारे दिस्कावरी हो रही थी ठीके ऑटोमाटिकली इस नॉट ओनली दरीजन हम देखते हैं 1436 में 1436 में और भी डवलपमेंट सी जिसका यह सब कारण बन रहे थे 1436 में प्रिंटिंग मशीन आगे जब लोग पढ़ने लिखने लगे उसके बाद 14 साथ की साथ आप देखोगे आगे 1516 1517 में रेफर मेशन होता है मार्टी लूथर तो यह सब कही ना कहीं चीज़ें इंटरकनेक्टेट थी जहां देखेंगे कि एक शियर और जोती है अब हम देखने की आक्चुरी में इस ताइम प्रिट आपको समझना पड़ेगा ओटमन एंपायर का डिकलाइन अभी आपन इंपायर था के बच्छो सब से चीजी जो समझ नहीं है इस यह उरोप इस यह इटली सम्वियर और इस अन अदर टिकिन अब यह इस यूरोप में लिए वैस्टर्न ऊरोप में तो हम देखते हैं का ओंट बूल कर रहा था रोमन एंपायर तो यह रोमन एंपायर ता और इस साइठ आपका ईस्टर्ण एरोप में ओर उन इस्टाइर एक टाइम आता है बैस्ते से वह इन सेंचुरी में और इस आते डिकलाइं बस्ट ट्रेड रूट है इसको ब्लॉक करने के कारण इनको कुछ जो भी स्पाइसिस थे वह बहुत मेहंगे बेचन लब जाते हैं ओवर प्राइजिंग करते हैं जिससे की हम देख रहे हैं जो टॉक्स है वह लेवरेंट को कही ना कई कॉंकर कर लेते हैं और पॉर्चीगी बहुत इतियास बात करते हैं कि जो कॉंकर यह सब कुछ क्यों हो रहा था जो कॉंकर स्थी दोर्स थे इन मैक्सिको इन 1519 वह कहते हैं वी कम है टुसर्फ गॉर्ट इन और तो गेट रिच जैसे कि दो चीज़ें थी तो कई लोग अलग अलग इतियास कर दो कुछ तीन तो कुछ अल पांटेश थे कुछ इक सिंगल मोटेव नहीं था एक सबसे इंपर्टेंट मोटेव था इनका देमोग्राफिक फैक्तर्स डेमोग्राफिक फैक्तर्स आप देखो गेस्कॉलिस बताते हैं कि मिडिटरेनीन कहीं न कहीं में मेलट ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ती बढ़त सारे इमिगरेंट सारे जिसको अब एक तो आटमाटिकली आपको कि वाजेश हो रही है वाज़ेश दोर यह कंटीनूस की population आरी थी अब इस पॉपॉलेशन किया करना शुरू किया पार्टिसिपेट करना शुरू किया इस वाजेश में इस दाट इस सम्वेर बिकाज इस वेरी लुकुरेटिव बहुत लुकुरेटिव सारे जो इतने हाई टैक्से वो पे कर रहे हैं सम्वेर इत्व एक रिदू रिदू को रहे थी ताउंस बढ़ते जा रहे थे जिससे कि इतालियन में मोचंट और बैंकर्स को भी बहुत बहुत सारे लोग क्या कर रहे थे जा रहे थे और उससे रिसोर्स मिल रहे थे हम देखते हैं कुछ इनिशियल वाइज थी शुरुबात की वाइज थी यूरोप की पॉपुलेशन बहुत स्टाटिक रहती है कुछ ज्यादा चीज़ें नहीं करती है बट ऑनली जो आप जितनी भी डिवलप्मेंट हो रही थी ऑल्दो इट वस्टार्ट बाइब आईबरीन पैंसुला और आईबरीन पैंसुला में दो ही चीजी आती हैं बच्चों याद र बनाया जा रहे थी आफ्टर दाट जित्ती में की मुनाकी स्थी यह दूसरों से सपोर्ट ले रहे थे सो ड़िक को लिए जितनी भी वाइज़ें उसको फूदर एक्स्पैंड कर पाई अब स्कैमल स्कैमल बात करते हैं कि इस सब चीजोंने विकॉस वाइज सार्किट उनने स्पाइस आने है वह रूख जाता है अब इनके लिए स्पाइस इंपोर्टेंट थे बिकॉस यह वर मुर्ण नौन वेजिटेरियन नौन वेजिटेरियन डाइट होने की खारण अगर कोई भी चीज को मीट को प्रिसर्व करने है तेनी प्रिस पाइस जो स्पाइस सब्सक्राइब करने के लिए निकलते हैं बट बाइदा टाइम विद अकोलमबस विद अमेरिकन डिसकोवरी हम देखते हैं मोरोको में पोर्टुगीज कहीना कहीं कंसर्ण होते कि फूट को कैसे पाया जाए अट्लांटिक पीपो पूरा ट्रेट करते हैं अट्लांटिक आप देखेंगे की गोल्ड है ठीक है गोल्ड की साथ सब्सक्राइब दूसरी चीजी है और वह बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही थी इस टोटल सेंटर में तो not only gold but also food spices are one of the important reasons for the colonial voices for the demographic dividend जो जनसंग क्या बढ़ रही थी वो अलग अपने आप में बन जाता है अब कुछ इथियासकार इसमें बहुत इंपॉर्ट है अगर आप अपने आंसर में यह दोनों लिख की आएंगे देन यूवल अल्टिमेटली गेट दा ऑप्शन आपको चांस मिलता है इसको करने का तो राव डेविस कही ना कहीं बताते हैं कि जो इकनोमिक स्ट्रेस है इस टाइम पीरिट पे वह बहुत जादा हो रहा था बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है वाइज करने का विकास पैस से वह अपनी बुलियन जो उनकी पास पैसा है शॉर्टेज हो रही है उसको डील कर पाएं साथ की साथ पॉर्चीज बहुत खुश थे कि उन्हें गोल्ड मिल गया था बट वो क्लियर नहीं थे कि कैसे उनका इनिशियल मोटिव नहीं था विकास वेस्टन आफ्रिकन को स्ट सब्सक्राइं से उन्हें मिल रहा था गोल्ड मिलता था बट कितना और भी आगे बुलियन चाहिए और भी ट्रेट चाहिए तो से देया सोटन थे जब पॉर्चीज कियर नहीं होते वाट बाइद टाइम एकोनोमिक डेटरमेंट्स पैसा बहुत इंपोर्टेंट हो जाते है पॉर्चीज किया थी एक पूर और और पॉपुलेटेट कंट्री ब्रावडल कही नहीं करते हैं यह बात की पॉर्चीज पूर कंट्री थी इसलिए इननने ऐसी कुछ शुरुआत की बट अगर हम देखे की कुछ ऑश्यानिक रूट्स चो थे वह बहुत इंपॉर्टेंट पॉल प्ले कर रहे थे इस टाइम पीरिट पे किंग मैनुवल पॉर्चुगल के बात करते हैं फिलिप्टू स्पेंग की यह सग अगर हम देखे तो बहुत लाविश लाइश्टायल नो डाउट जी रहे थे बहुत फैंटसाइज लिटरेचर में बहुत ज्यादा इन लोग बहुत बड़ा इंपोर्टेंट रोल चीज आती है कि यह सची ने शुरुबात ही कब से हुई कैसे हुई कोई एक दब से 14 15 14 15th century में trade block हो गया trade block होने का मतलब की सबकुछ एप नहीं शुरुबात होगी नो यह सब हम देख रहे हैं यह जितनी हुए चीज हैं आट इस सम्व परी इमेजर मुंडी 15th century में यह भूंते हैं यह बैसिकली इस सम्झी यू नीड तो रिमेंबर ही उस्टोफर परी इमेजर मुंडी इन 15th century में इस्ट वर्ट का रूट देख ते हैं एश्या की तरह और यही बताते जब का इस आफरीका का के पव गुड होप है यह दूब दूब आक्चली कमड़ दाइडिय कि एक तरीका है तो अर्ली चुत्नी वी इश्प्लोरेशन औरी थी नैविगेशन करने लगे माप्स की बात होने लगी तो मार्क पोलो निकोलो कॉंटी यह में पता है कि इंडिया में आके विजट करने लगे यहां की वेल यहां के लोग प्राक्टिकल मेन्यू लाटिटूट्स के बारे में लॉंगिटूट्स के बारे में कैसे मुवन करा जा सकता है कैसे अर्थ के ऊपर आप डूल कर सकते हो काटलन हाइड्रोग्राफ फर्स बनाने लग गए जहां पर वो चार्ट बना रहे थे सी के अपने एक्सपिरेंसे कर रहे थे कि कहां पर किस टाइप की सीजफ्री आपको आप को लिन वाज़िज इस वाइज करोगे पानी में रहे के तो किस तरीके से रहना है साथ की साथ आप देखोगे किस ताइम पिलट पे नेविगेशन और कार्टोग्राफी की भी बहुत ड़ुप्में आने लगी तो हम देखिए यह तकनीक की घ्यान की भूमिका बहुत इंपोर्टेंट ड्रोल प्ले करने लग जाते हैं नो डाउट इस टाइम पिलट पे फॉदर अब उन्होंने लाटिटू लागिटूट को समझने के साथ साथ क्या चीज़ लेके आते हैं वह स्टार्स समझने लग जाते हैं कि स्टार्स का कैसे यूजे और किस तरीके से वह पहुंच सकते हैं दूसरे से 1462-1480 जितने भी एस्ट्रोनॉमर्स थे अभी तो एक है कि कुछ मैप वाले एक कार्टोग्राफर्स है नाविगेशन सीखेंगे लाटिटू लाइटू लाइटूट करने सब्सक्राइब लाइट करते हैं वह पॉल स्टार की साउधन हमिस्फेर की किस तरीके से संकी मुवमेंट से हम पता लगा सकते हैं कि कहां पर पानी और पानी का बहाओ काहां पर बेटर सी फिरिंग हो सकती है ऐसी चीजे उसके बाद इस तो टाइम की जब चाइनीज अपना मागनेटिक कंपास ले आते हैं अब मागनेटिक वेवस हैं पूरे अर्थ पे उस चीज को आरब नाविगेटर से फॉदर वो पॉफिट किया जाता है देन सेलेस्टियल नेविगेशन जैसे मैंने आपको बताया स्टार से कॉड्रेंट्स वर प्रोड्यूस कॉड्रेंट्स वो के देखते हैं कि कही ना कहीं जो पूरा मैगनेटिक या जो मैगनेटिक वेवस हो रही है वो कम होते जारी थी एक काटोग्राफ और मकाटर प्रुजेट करते हैं कैसे एक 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 अकुरेट पिक्चर ऑन पीस फ़पेपर इस ताइम पीड में जब कहीं नंगा है मैंने सारे चीजे इंवॉल्व होने लग जाती है साथ की साथ आप देखेंगे कि गन पाउडर का भी बहुत इंपोर्टेंट हुज होने लग जाता है अब गन पाउडर मतलब आपके एक अगर एंपायर को काप्चर कर भी लिया तापकि पावर पॉलिटिक्स और साथ में देख कि पूरे वेजिस में पूरा आपका जितनी भी यह एंपार जितना भी अपका अर्थ है तो अर्थ के सासाथ क्या था इंटायर रोशन में तो सीफिंग कर रहे हैं इस इंटायर उशन के लिए क्या चाहिए अब उन्हें इस डिक्वाइर संप्लीट पारसी पारेट बहुत है बहुत सारे बाइजर से अलग अलग कंट्रीश के उनके साथ लर्णने के लिए यह गाट इस सम्वेड इस शिप्स बेल प्लेड एन इंपोर्टेंट रोल नौ कंटिनू स्ट्रेट रहता था कि दूब ना जाएं सो सम्वेर यह कम आउट विडिया इन लोगने क्या करना दिया तू मेग दिम लाइटर स्लिमर पतले वो स्पेसिफिकली मिलिटर स्टेर्स के लिए काम आने लगे और हम देख रहें यह सी गोइंग वेसल और ऐसे बहुत इसली बिकॉस अगर हम बात करें नो डाव नविगेशन ही नहीं आता था और आई बेरिन पैननसूला सबसे बड़ी बात है क्यों क्यों ही शुरू हुआ आई बेरिन पैननसूला में इस इन अनगर इंपोर्टेंट पॉर्टुकर स्पे नहीं क्यों किया विकॉस आप देखिए और आपको समझना है इसमें रहने सांग क्या इंपर्टेंट रोल था अब रहने सा मतलब पुनर जागर जब लोगों ने अपने जितने भी टेक्स थे उनकी ऊपर वापिस जाना शुरू किया और उनसे यह चीजें दुबारा समझने शुरू की प्रिंटिक प्रेस जैसे हमने बात की थी 1436 में आती है जहां पर बहुत सारे टेक्स अब पहले तो टेक्स प्रिंट में बहुत सब क इंटर्पेटेशन दो स्कूल साथे हैं एक आता है रहने सा स्कूल जो मानता है कि इस टाइम पिरेने साने क्या किया किया कि अप्रियोसिटी आने लगी लोगों के बीच में एक डिजायर थी कि हमें जब लोगों के फेम आता है कि मुझे भी इज़त चाहिए I also need a respect new world की discovery करने का बहुत एक एक new glory आने लगी and after that जब एक बड़ कोलंबस ने कर लिया 1492 में कोलंबस ने अमेरिका मिल गया तो automatically new zeal आ चुकी थी and this is an also time period रेनिसा में पुराने text translate हो रहे थे जहां पर इंडिया की बात होती है इंडिया की रिच्छस की बात हो रहे है that further motivated them तो कही न कहीं न कहीं वाइजर्स कॉलंबस चाहंत वो जनोवा पे आते हैं यह सब चीजें हम देख रहे हैं कि कारण बन जाते हैं अब और दूछरा perspective माना जाता है यह overseas exploration करने का कारण क्या था कि जितने भी आप देखो कि economic basically not only the renesia कर इंको fame नहीं चाहिए glory नहीं है this is somewhere related to your glory बट यह कह रहे हैं कि glory नहीं चाहिए दादत क्या चाहिए fame oh sorry economic economic aspect है इसमें डिल कर रहा है Spain Portugal कही न कहीं इस मामले में हम देखती है है एक human history में एक नया break शुरुवात करते हैं जहां पर expansion colonization का further process broader जाते हैं अब जैसे कि हमें पता है कि कृष्यास का आपको इस्टोरिग्राफी लिखना प्यांसर से बहुत जरूरी है और इत्यास के मत जानने बहुत जरूरी है तो आप दिखेंगे कि जो ब्राउडल है वह बात करते हैं कि इस टाइम प्रेट पर बहुत ज्यादा क्या था हाइसी बड़ी बड़ी जो नदियां थी इन सब से यूरॉप को बहुत सुपरमेसी मिल रही थी पॉर्चुगल करी नहीं जो कॉनिस थी केपवर्ट मदीरा आजोर्स कोस्ट ब्राजील फोर्टेश सट्लमेंट यह सब यह जितनी भी चीजें थी मक्का मलक्का जावा सरीप स्पेंज इस सब हम देख रहे हैं बहुत इंपोर्टेंट रोल प्लेटर रहे थे ए सेंट्रल अमेरिका यह जितनी भी ऑपिपेशन नहीं जितनी भी डिवलपमेंट ह हो रही थी यहां पर हम क्या देख रहे हैं कि यहां पर सम्वेर इंपोर्टेंट पावर इंटायर वर्ल्ट सो यह सारी जो चीजें थी ऑटमाटिकली एक ऐसा आस्पेक्ट एक यूफोरिया क्रीट कर रही थी यूरोपेंस के बीच में जिनको उन्होंने को दनिल वाजिस की पर मजबूर कर रहा जाता है अब सिंस देर आर सो मैनी दीजन्स तो हम देखें पॉर्चुगल कहीना कहीं और क्या कर रहे थे सी फेरिंग टीपल कम शिक्रास यहां पेमोज होने लगी क्योटा में एंडट क्योटा विकम इन इंपोर्टेंट बेस फॉर इंपोर्टेंट ब युरोपी कहीना कहीं अपी फाक्रीज दूसरी सेट्लमेंट दूसरे देशों पर स्टैबलिश्ट भी करने लग जाते हैं अब सब्सिच्चूट अगरम देखें अक्चुली में सब शुरबात होती है फ्लाक पेपर काली मिर्च के लिए कहीना कहीं इस क्योटा में मिलता थ और दो हम देख रहे हैं अट्लांटिक आइलेंड थे अब इस नॉट सम्धिंग की सिरफ एशिया से ही मिल रहा था ब्लाक पेपर और भी थे कैनरी मदीरा आजोर्स के वर्ड यह सब जितने भी आइबेरियन थे यहां पर हमें देखते ही मिलता है दो यह बहुत डिप्लोमा जितने आए जोर्फ नीटीर कोस्ट गोले ट्रेट गोल्ड के लिए वो एक पोर्ट बनाते हैं सो बाएं यह दो यहां पर पर गोल्ड का ट्रेड हो पाए तो तो पीछ बन पाए और ऐफ्क प्रीकन बिसोर्सस को इस्प्लोइट किया पाशाए साथ की साथ आप देखोगे इसी के चलते हैं एक होती है टीटी ऑफ अलकावोस अलकावोस जहां पर स्पेंड पॉर्चुकल डिस्क डिसाइड करते हैं कि हम स्पेंड जो होगा पॉर्चुईज कही नहीं कर सकते हैं फिश ट्रेड और नेविगेशन जितने भी वेस्टर्न अफ्रीका की इन उनने इस एक पॉर्चिज के और यह क्या करते हैं गोल्ट रेड यहां से शुरू करते हैं और यहां पर और फूर्द इस्प्रोरेशन लिख जाते हैं तो इसे लोग चीजे कर रहे थे पॉलिची बना रहे थे कि रिसोर्श इस ले आएं ट्रेड ले आएं कि अपने रिसोर्श इसको को अपने लाने के लिए प्रॉल्ट मर्कंटिलिसम निस सम्थिंग की जितनी आपकी मर्कंटिलिजम जितनी वी ट्रेड अक्तिविटीज कमेशेल अक्तिविटीज होंगी वो रॉयल्स राइलें के कारण होगी यहां देखने हैं कि बहुत सारे एक्स्पोर्र ग्रह इस लूम धियास केप जो मैं पो डूप की बार बात कर रहे हूं स्पेसिफिक्ली यह डूंद एं और कहते हैं कि यह तरीका है जिस तरीके से हम इंडिया की तरफ जा सकते हैं तूसरे इतियास दूसरे नविगेटर पेड्रो दी कलिवैनों कावी कावी लो सौरी कही ना कहीं दू का था यहां पर जो आफ्रीका का प्रॉपर कोस्ट लाइन वाला पार्ट था that is somewhere this portion जहां पर आपकी जितनी भी यह developments हो रही थी उसको एक्स्प्लोर करने की कुशिश कर रहे थे अभी यह लोग विकॉस अगीन जितना भी आपका ओशन पार्ट यह उसको एक्स्प्लोर करेंगे then only they'll get something out of it उनको तभी वो resources मिलेंगे और यहां ही से Cape of Good Hope और इंडिया के जाने का रस्ता मिल रहा था साथ की साथ आप देखने की सब्सक्राइब करते हैं और भी ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़े और अब कॉलंबस की बात करते हैं कॉलंबस का भी बहुत इंपॉर्टेंट टोल क्योंकि कॉलंबस अगर सबसे पहले ही निकले थे पूरी वेस्ट वर्ड एक्सपैंशन और इंडिया को ही खोजने इकले थे कॉलंबस का बेसिकली आप देखती हैं कि बहुत अपनी प्राक्टिकल नॉलेज अप्लाइ करना चाहते इस वोईजस पे इन सब चीजों पे तो उन्होंने बहुत सारे आ सब्सक्राइब करते हैं कि इवन यही लोग हैं जो स्पैनिश पीपल शुगर का बहुत अच्छा प्रदक्शन कर रहे हैं और बहुत लंबे टाइम पर ब्राजील के भी ऑक्यूपिशन करते हैं स्पैनिश रूलर्स कहीना कहीं जैनुवेसी बेंकर्स पाइनली इस एक्सप आई-लाइन्स आ रहे थे, स्पैसिस हो रहे थे, गोल्ड, नेटिप्स कहीना कहीं यह सब धीरे-धीरे वो एंसलेव कर पा रहे थे और क्रिश्यानिटी की तरफ कनवर्ट कर पा रहे थे, अब कॉलंबस इन सब चीजों में ही नहीं, कॉलंबस बहुत सारी ऐसी वाइजिस ए करता है, ट्राइंडेट, फिफ्टीन और टू में यह वो डिस्कोवर करता है, हॉन्राज, निकागरवा, पनामा, तो यह सारी जो चीजे हो रही थी, एक कॉलनी, ला-इस-बैला, इस्टैबलिश हो जाती है, कुछ स्कॉलर्स मानते हैं, कि हम कहीं ना कहीं, इस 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 यहीं टाइम पीरिट था, जब पूरा यप एक इंपायर का सिस्टम आएगा, इंपिरिलिशम इंडाटिस सम्वे, कॉलनी जो लेटर रण डवलब पुचाता है, जॉन तू कहीं ना कहीं मानते हैं, कि कॉलम्बस ने खृती जो अलकावा उस की करते हैं, और साथ में स्पैन करने का कारण बन गया था, इस तरीके से कॉलम्बस अपनी जो पावर है, वो इसको ड्रॉ कर रहा था, और विकॉस सम्वेर पॉलिटिकल इसको मिल रहा है, रॉयल मर्चेंट मिल वें, साथ की साथ, अब वो एनदर ट्रीटी करते हैं, यह तिस ट्रीटी ऑफ टॉडसल्स, क्या होता है, 1494 में, पॉर्चुगीज में रूट डिसाइड होता है, कि जो अट्लांटिक होगा, वो पॉर्चुगीज के पास रहेगा, और एक इमाजिदिनरी लाइन बन जाती है, अनटीलिया, जो ब्राजील, वत अब साथ अमेरिका, इस पार्ट अमेरिका, इस पार्ट की, वो अलग बात है, बट इस तरीके से अलग चीज़े रहती है, बट एक टाइम पीरिट पर हमें ये भी पता चलता है, कि पॉर्चुगीज ने अपनी मोनापली बनाने थी, मोनापली बनाने के लिए कुछ ऐसे एक्स्प्सी, सॉलियास, मागलेन, ये पूरी डिसकवरी क क्योंकि ये ऐसे लोग थे पॉर्चुगीज के पूरी इंफोर्मेशन निकाल रहते है, किस तरीके से हर एक पार्टी, हर एक चीज़ की निकाली जाए, तो वैसे पुसी क्या देखते हैं, 1497 to 98, 99, एक्स्प्लोर करते हैं, क्यूबा, जयोना, कोस्ट और इन सब चीज़ों क चलते हैं, वो एक बहुत important explorer रहते हैं, जिससे कि वो सारी territories को अपने under capture करके लाते हैं, वो पूरे spice island के बारे में travel करते हैं और जानते हैं, और जितने भी westward में, बिकॉस ऐसा निया है न कि इंडिया में मिलेंगे, कुछ हमने देखा कि Magalan, South America में, Philippines, इन सब में भी बहुत important तो नाविगेटर इस time period पे बहुत पूरा world समझते हैं कि वो एक round है, गोल है, बहुत सारी और दो, Cape of good hope पे पहुंचते पहुंचते हैं, जो आगे जा पा रहे थे, क्योंकि Cape of good hope पहुंचते पहुंचते बहुत लोगों की मृत्ती हो जाती थी, that is somewhere the sea free dangerous बहुत था इस time period प कहीं पहले वाइसरोई मान भी जाते हैं, Portuguese Asia के जो इस exploration को शुरू करते हैं, 15 of 4 में कोचिन, Omruz, capture कर लेते हैं, 15 of 10 में हम देखने हैं, Elbris, Goa को भी capture कर लेते हैं, so these are the important things, कैसे पुर्थगाल important role play कर रहा था, Okay, so अब क्यों बहुत है, तीन में फोर्टेस जब धिर इंडिया में वह अपना rule establish करते हैं, तो basically, Kilwa, Omruz, Goa and Kenor, Portuguese की हाथों में आ जाता है, इन Portuguese की हाथों में यह हम चीज़ देखने की with something, जैसे कि Albrisku, हमने बात किया, Albrisku सबसे पहले यह Viceroy और I can say, सब के head बन के आते हैं, Western Indian Ocean में पूरा surface करते जाते हैं, Portuguese कहीं न कहीं इस तरीके से ऐसी coastal settlements बना रहे थे, जो सीधा बहुत सारी चीज़ों सो related थी और हम देखते ही, somewhere that open towards the route towards the east, इधीर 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 इंडिया क इस सब को सारे को capture कर रहे थे, इस सब को वो सारे को capture कर रहे थे, पॉप दी लियो कहीं ने स्टीज के लिए बुल इशू कर दिया, Portuguese के favor में, that is somewhere कि वो अब उनको स्टीज से क्या मेने लगी, कि now they can do any of the discoveries, अब सब उन्हें इंडिया इन इंडिसकर करना, वो further जा सकते हैं, और क्या, basically कों से बूट के रिये, sugar, spices, gold and sleeves, so these are the basic four thing that, although economic motive था, but bull issue करने से, they have got some Christian king authority मिल गई, और इस से हम देखते हैं, proper transatlantic trade शुरू हो जाता है, 1543, so this is something हम देखते हैं, new discoveries, 1540s के चलते, बहुत सारा एक अलग level शुरू कर देता है, अब जो cargos थे, the outward cargos, included manufactured goods, which somewhere, अब जितने भी वो भाहर से चीजे आ रही थी, अब क्या, actually में हमें पता ये बात, कि जितने भी goods थे, वो कों से खरीदे जा रहे थे, खरीदे जा रहे थे, कि हम raw material लेके आएंगे, manufactured product बेचेंगे, so similarly, these return cargos and these things are already started by the time, आप देखेंगे, कि sugar, increasing quantities of silver, bullion, tobacco, so ये सब automatically अपने आप में एक पाट बन चुके थे, 16th century के चलते हम देखें, monopoly हो गई थी, spice trade की Portuguese की लिजबन के उपर, इंडिया के उपर, सभी, तो इसे ट्रांस अट्लांटिक रेट था, Spain और Spanish, basically Spain कहीं ना कहीं, अमेरिका की निट्स पे था, और पॉर्चुगूस पे आप देखेंगे, कि इंडिया का ज्यादा रोल और रेज हो रहा था, तैसे बहुत सारी हम देखने हैं, settlements हो रही थी, with that, they also started with mining, mining अमेरिका में, अमेरिकान कोलोनी को बहुत इंपोर्टेंट कोल प्ले करते हैं, पूरी settlements में, देन, सिल्वर माइन, इस टाइम पे आप देखोगे कि बहुत सारी सिल्वर माइन्स इस्टाबिश हो रही थी, that somewhere ensure sustained trade with the east, यह सब क्या issue कर रहे थे, इस्ट के साथ, अब हम बात करते हैं, नेचर पॉर्चुगीज पॉसेशन, इनकी कैसी empires के अभी तब चितने भी कोलोनील इंपायर्स बनेंगे, यह बिल्कुल शिर्वात होते हैं, तो सबसे पहले आजम ने भी पढ़ा था, कि क्योटा होता है, जिसको उन्होंने इस capture करते हैं, दिन पूरी इसे पूरी चेंड मजाता जाता है, अपनी कॉलोनी की, वर्ल्ड में अगर वर्ल्ड आक्चुली में पूरा डिवाइट कर दिया जाता है, Cape of Good Hope, जहां पे पॉरा पॉर्चुगीज का इसा नहीं था कि पहले इन लोगों के आने से ही कोई चेंजेज हुए हैं पहले भी चेंजेज थे पुलिनल एंपायर में लाने का मतलब यह था वाइट मैं बॉर्डण को ओके औरिएंटल सिविलाइजेशन तो यह सब बेसिक रहे हैं यह लोग मानते थे इनके आने से अम लोग यह लोग जा रहे हैं सिविलाइस करने इनका मोट देखें तो ऐसा कुछ हो नहीं रहा था पॉर्चुगीज कहीं नहीं आप देखेंगे काफी जादा इनको मुश्किल आती है इस्ट अफ्रीका से चाइना से जैपान से तो पॉर्चुगीज और कॉलिनल गवर्मेंट बहुत कुछ जादा इस्टिंक्शन नहीं मेंटें कर पाती कोई ज्यादा फरक नहीं कर पाती कॉलनीज और मतलब जैसे की कॉलनीज जो मतलब जहां से यह रूल करेंगी जैट इस मेट्रोपोल और कॉलनीज जिट्टरी भी इंकी कॉलनीज थी तो उनके पर रिसोर्स को एक डिवीजन होना चाहिए तो ऐसा डिपरेंस नहीं कर पाती होँ हम देखते है कि इसी कारण इंका डिकलाइन होता है council of state or council of indies or कही नहीं यह भी responsible थे trade बहुत ज्यादा कर रहे थे बट इन में नहीं हो पा रहा था और देखते ही देखते है ब्राजील पर इंका कंट्रोल चले जाता है विद आत्लांटिक कॉलनी तो पॉर्चुगोई कहीं ना कहीं एक हम देखते हैं मॉडल बन चुका होता है बाकी सब एंपार्स के लिए प्योंकि नो डाउट में बीद फॉर्स वन नेवर विन पहली बार जो चड़ेगा वो ना ज दिखाता है जहां पर आपको बहुत साथा स्पाइस ट्रेड मिल रहेगा विए बहुत थ्राइविंग था अगर इन लोगों के आने से पहले भी 1500-1700 और इनके आने के बावजूद एक थ्राइविंग ट्रेड एक्जिस्ट कर रहा था that is not something कि इस टाइम पिरट कि आने के ब सब्सक्राइब कोशिश करें इतना नहीं था हर एक फॉर्ट के अंडर आप देखेंगे कि एक क्याप्टन होता तो जितने भी फोट से बनाएंगे जितने भी इंपार में पहले जितने भी इनकी इस सब्सक्राइब के साथ जो भी इनका मेजर एडवांस्मेंट होता था उसको वह एक कापिटल जर्म के अंडर रख रहे थे जितनी वी एडिस्ट्रेशन जस्टेस सब कुछ ला रहा था बट जितने भी काप्टन से उनकी सालरीज बहुत कम थी और उस सालरीज को कम होने के का चले जाते हैं जिस्ते की स्पेन अमेरिका में तो फल फ्लॉरिश कर जाता है बट पॉर्चिगेज नहीं कर पाते अब अगर हम डिस्कवरी की बात करें ब्राजील की कहीना के विदा इस्कवरी ऑफ ब्राजील एक नियू एलमेंट आ गया था आट इस शुगर का अगर आब पात करें तो शुगर इस ओर इडिए विद दर फॉर अफ्रीकंट आजब बट इस ब्राजील की डिसकवरी से नियू हम देख रहे हैं कि न्यूजील आगी थी शिशली शुगर ट्रेट शुरू हो चुगा था जहां पर शुगर ट्रेट शुगर ट्रेट और शुगर ट्रे ब्राजील कही ना कहीं हम देखें एक क्याप्टेंसी जनरल की अंडर था मतलब वहां चोटे-चोटे क्याप्टेंस थे यहां पर एक बड़ी क्याप्टेंसी जनरल थी और उसके ऊपर बढ़ती है वाइस रॉयलिटी तो सम्वेश पावर थी पैन की वह बहुत हिरार्काइ थी और जितनी भी आप देखेंगी ऐसा ही स्पेन में भी बाइस्वालिटी और गोवा रिप्रेजेंट करती थी पॉर्चुवी सेटलमेंट की तो सिर्कुछ ऐसे रिप्रेजेंटेशन पारलल चल रहे थे दूसरे एंपायर में ब्राजीलियन कहीं ना कहीं बहुत रूरल ब्राजीलियन सेटलमेंट की बात करें तो यह कहीना कहीं होम अब गोवर्मेंट बन जाता है बहुत सारी कॉनियूंस का हैड़कॉर्टर्स इनका बनता है यहां पे लिजबन 1604-1614 को होना दे इंडिया इंडिया काउंसिल पूरा आफ्रीकन और बाजीलियन काउं इनके मैं इस देखती है किसके देख रही है बटी आपको समझना है स्पेइन इस इस सम्टिंग स्पेइन ठीक है देन यूव अनदर थिंग ऐल्स वेल सी ए सी आपको स्टार्वी शताबदी 17th century ब्राजील को देखें तो आपको एक ऐसा दाइशन को हमें दिखने को मिलता है एक गवर कैसा दा जिनोया कैसा दा मीना यह सब इन्होंने लिजबन यहां पर क्रिएट किया जा पर इनकी एक सेंट्रिक पावर हो पारी थी ओके तो इसके साथ साथ आपको स्पें में दिखेगा फाइव सेक्रेटरी इस भी थे कैसा के लावा इससे हम गोड़ थे आके भी इस रहे तो रहाँ पॉर्ट यह कहीं ना कहीं बहुत साहरी एक कॉलोनियल सुसाइटी स्टाइटिश कर रहे थे जो ब्लड सोशल रांक और मैरिग स्टेटिस पिस्त। सब्सक्राइब करें तो जो भी हाई रैंक में होता था और उनको सबसे उपर एशिया में फिर आफ्रीकन और फिर लोईस्ट हम देख रहे हैं करें तो पूरा एक हरार का इस वर्जन आपको दिख रहा है पॉर्ट जादा है तो इस पाइनिश की बात करें तो स्कॉलर्स बात करें तुस्ट बटिकलर लिमान थे हैं कि इस ताइम पीरट पे हमें एक new orientation देख्टी इस्पानिश की स्पानिश क्राउन कहीं नहीं कर रहा था जित्री में यह चीज़े से क्योंकि हम बात करें हम पर इस इंगल होल रहा है तो सिंकल होल इस और फाइन्स गर्मन नहीं कर रही थी गवर्मन यह कोलंबस की टाइम पर किया था पट रस दे बाक आ हम देख रहे हैं कि कहीन दो क्राउं का इनिशेशन था और यहां पे नॉबिलिटी ट्लरजी और एक रिच चॉंपर स्पाणश कॉंपर स्पाइजे में इसको हम इसे इस तो क्या बोलते हैं दय एज ओफकों के दोट्स इस एच को बोलेंगे का एंज अफ कॉंफिस्टी दोट्स बेसिकली 1522 1550 माना जाता है कि बेसिकली यहां पे बहुत बड़ी जील थी दूसरी स्टेट्स कंट्रीट में जाना उनको पाना और इस पेसिफिकली लिंग क्या किया जाता था मुर्श से मुस्लिम कमिल्टी से क्योंकि डारेट वॉट्स हैं तो सम्वेर यू ब्लॉक दरूट तुमने रूट ब्लॉक किया ना वी और गॉइंग फॉर देन अदर रीजन्स नो डाउट हम देखते हैं स्पानिश कॉंफिस कही ना कहीं एक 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 सफेस्टीगेटेटर का तरीका को लंबस ने डिसकवर किया पर लॉयलिटी एस डेक्स टो अमेरिकन सिविलाइजेशन थी उनके साथ लॉयलिटी पाना उनके साथ फ्रेंड्ली रिलेशन्स मिंटेन करना वो करते हैं हमांडो कोट्स हो आप हरवन से हरमांडो कोट्स याद कर सकते हैं यह इन्होंने पूरी कमिशन इस्टाबलिश करी मेक्सिको में और नेटिव इंडियंस जो वहां पर लोग रह रहे थे उनसे रिलेशन्स बनाए धीरे धीरे हम देखते हैं कि मेक्सिको सिटी पूरी इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दी और अपने खुद क्या 1522 वहां पे नियू फेमस नियू स्पें बना लेते हैं साथ की साथ आप देखेंगे कि कुछ फेमस कॉंकेस्ट्री गोर्डोस फ्रांसिसो पिजारो एक पिनामा सिटी को भी तो इस लाइक बहुत लोग अपनी अपनी नामों से अपनी अपने रिलेशन से नई सिटीज डिसकवर हो रही थी तो माई नाक्सिको प्रफेडों मौंटेजों यूटिकान सी सब कही ना कहीं देख रहे हैं कॉंकेस्टी दोस अपने आप से लड़ रहे थे पट स्पेंस नहीं लड़ रहे थे पेंगे लिए नहीं लड़ रहे थे पेंस यह अभी तक पॉर्चुज में आपने देखा कि राउं से हो रहा है त तो वहां पे तो जो भी होगा डिसीजन वो क्राउन का होगा वान सिंगल अथारिटी बट पावर जो है वो प्रॉपर डिवाइड नी कर पाए इन्हों ने क्या किया इनके स्पें में कंपनीज है सब अपना इंडिवीज्वल जो जो निकला है वो उसके लिए अपने लिए नहीं लड़ रहा है कोई एक प्रॉपर हिरार्की पोजिशन नहीं तो इस इस सम्वेर आपको जो स्पेंग और पर्चुगिल का डिफरेंस मिलता है जब स्पेंग की बात करें तो इंपॉर्टेंस अगरम इनकी रिलाइस करें तो यहां पर बहुत ज्यादा स्रिच सिल्वर माइन थी बहुत अबटेंट अमांट में देखते हैं सिल्वर माइन सोरी थी सेकंड ब्रश आप बेसिकली देखेंगे जब होता है कि तब होता है जब बहुत जादा सिल्वर डिपॉसिट मिलने शुरू हो जाते हैं जकराट जुन्दो इन्यू स्पेंड पोटॉसी इन आएंगे तो इस इस टाइम पीडिट आप अदिस्ट्रेटिव चेंज आ रहे थे कास्टीलियन नोविलिटी इस टाइम पीडिट पर बहुत जादा हम देखती हैं लांड की इंपोर्टेंस हाइलाइट करती है और बहुत सारी आप देखेंगे कॉलमीज बिकम मिक्स सोसाइ इस की वह कर रहा उस मिजटोस इन सब पर नेटिब्स पर रिलाय करके यह रिसोर्स बना रहे थे अब बात आती है में आस्पेक्स अप एकनोमीडिया अगर हम देखें तो कुछ चीज आपको समझने पड़ेंगी कि क्या कुछ इसमें में हमें देर इसन आपर पॉलिसी ऑफ सबसें सब्सक्राइब कर आपको सबस्कें करें यह कौरण पर राज किया तो अब लोग उन जित्री विंद्यकी लेबर वेबर सभाटी लेबर स्लेटेट इतने में लोगों में वह आपके होंगे बट अब छो आपकी जेश्व समेंगे वह कोर्न बनेंगे अट इस नॉन-् मेडिया से बहुत साथा का लोगों में डिबेट चालू हो जाती है और हम देखते हैं काफी पावफुल लॉट्स इमर्ज होते हैं बेसिकली एंडर कोड्स जिन्नों ने दीज सब्सक्राइब करते हैं कि बेसिकली यह कहते हैं कि इस ताइम पिरट पे अब करेंगे हम दो पॉलिसी लाएंगे जब एक नुमीडिया लाएंगे तो चितने भी आपको आज तर एडवांटेश निल रहा था आपको स्लेव नहीं मिनाएगा पर जो कुशन पर अधर अधर आधर बेस तो ऐसे और किनामेडिया की पॉलिसी से इस एकनामेडिया की आने से स्टॉक बहुत बढ़ जाता है एक्विलेशन लोगों का पितल विकॉस अगें इस प्रिये टन हिरार्टी और वन कहीं वन फिफ्ट अब प्रेशन जितने भी मेटल से उनकी मोनापली बढ़ती है और हम देखते हैं कि देर साटेट रिलाइव और आल्मोस बुलियंस इनकी स्मेल्टिंग पे और टाक्स कंस्टम्स और इंटरनल कॉलियल ट्रेट पे लगाय जारे अब जब इतनी सारे डिव यह स्टेट्स एक्वायर करें देख देव अधर अधर परसन अगेंस दें विल नॉट बी अबल टू टेक आउट सो अम देख रहे हैं कॉलियल ट्रेट बेसिकली इस ताइम पिलेट पर शुरू हो रहा था को इस बैसिकली कॉसूर्ड हो दो दो मॉचंट गिल्ड ऑफ सभी दक असूड एक इंटर्मीडरेरी हमें के लाते हैं बिट्वीन मोचन अधिस्टेशन यह एक बीच का रस्ता अपना रहे थे तू अगनाइस ट्रेट पूरे ट्रेट को समालने के लिए उन्होंने स्पैनिश गवर्मेंट की मदद भी लेते हैं तो ऐसा रहीं तर कि नो करेंगे वो लाइसेंस होंगे अब यह नहीं है कि सभी सीफरिंग में निकलाएंगे नो डाउट यहार सर्टन प्राइब इंडिविच्वल बट यह सर्टन ओफिछ आपको को स्पेसिफिक लाइसेंस लेने पड़ेंगे एक स्पेसिफिकली इस्पें बाइड ताइम 1524 एक administrative counseling body बनाता है जहां पर governance और इन सब की एक तरीके से इंको manage किया जा रहा था Spanish colonies by the time हम देखते हैं vice royalties जो इनका age of conquest की जो हम बात कर रहे हैं तो vice roy, vice royalties के बीच में divide कर दिया जाता है नहां पर constant checks हो रहे है विकाज एक hedge जो हो रहा था that somewhere represents Spanish government and this is somewhere हम देख रहे हैं कि यह division होते जा रहे ही कि और जो जितनी भी services होंगे tribute होंगे they realize Spanish government कही ना कहीं एक colonial court और new laws लिकी आ रहा था तो now somewhere we will see power यह सब straight organized आती जा रहे थी basically जो authority है वह आप देखेंगे दो तो तरीकों से आ रहे थी एक तो Spain की टाय टाइप में आ रहे थी जहांवों कोलोनी जोरी सब मैंज करेंगे और इस देख वोड़ी नियू सिस्टम ला रहे थे जहांपे commissioner say colonial government saying Vistado Vistado they are the ones they are the officials basically inspection करेंगे कि अगर आप कोई policy लेकिया तो आप सही कर रहे हो फिर ऐसे और भी आगे लगे डिजिदेंशिया जहां पे आप देखेंगे कि जितनी भी administrative and judicial officials say so because एक टाइम पर आपने colonies बनाने लिख रहे हैं तरह से प्रेट के लिए बट अब वह वर्ल्ट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि हम क्या और कैसे रूल कर रहे हैं और क्या हमारा रूल आइडलोग प्रेजंटेशन है तो इस तिंग्स फूर्दर बिगान टू अफेट अब इस तेंपिरेट भी और के ओर अधा जो इंदियन थे लिवर गवर्न बाई नेटिव श्वाश्य लैग गवर्न अलकर्ट तो जितनी में फूर्दर अगर अम इंडियन की बात करें अगर हम जो हिराकी इसमें जो इंडियन स्थे वह अब इंडिया की में क्या औरहा कि आप अपने अफिश्यस खुद से ही करेंगे सज्जेस्ट के कि गवर्नर अलगर्च और साथ में वह एक टाउन काउंसर भी बना रहे थे यह काउंसर हम देखते हैं हर हम साल मिलती थी साथ की साथ उसमें पेजंट हाउसोल्डर्स लीगल हाउसोल्डर्स एन और रोल होते थ सब काम करते हैं स्प्याइश हुआ है स्पैनिश कॉलनी स्ट्रीक का भी हमें जो नेटिव पॉलिसी हम देख रहे हैं कि खुद भी सब्जेक्शन वाल होंगे अपने रूलिंग शिप में इस तरीके से कही ना कहीं इनकी प्रॉपर्टी होती थी वह बच चाहती थी ना कि प्रॉपर्टी बच रही थी साथ हम देख रहे हैं कि लॉस प्रवाइड हो रहे जहां पर एकॉनमी अप्लाय हो रही थी पर्टिक्लरी प्रॉपर टैरिप्स लगाए जा रहे थे आइवेरियन स्टेट्स जहां थी जो थी आपकी स्पैनिश और पॉर्चुगल वह अपना ट्रेट का शियर बचा के रख रही थी प्रेशिस मेटल और कमोर्शियल मॉनॉप जो बड़े बड़े ट्रेस की ट्रेट की एकिक मॉनॉपली थी वह भी वह बचा के रख रही थी साथ की साथ हम देखते हैं यह बहुत सारे हमें टाइप सी कॉलनी जहां पे देखने को मिलती हैं स्पैनिश कॉलनी बात की ज़रे तो माक्सिको और वेरू में वह एक ऐसे काम सब्सक्राइब कर दिखेंगे कि जहां पे कुछ हम देख रहे हैं कि माइड नौरिटी है जो वाइट सेटलेट्स की बहुत चोटे जो स्पेस पेनियाट्स आ रहे हैं वह आके उनमें स्टैबलिश कर दी और कुछ आप देखोगे फिलिपेंस और अमेरिका में सेटल्मेंट कहीं ना कहीं स्पेनियाट्स के अंडर रूल नहीं कर रहे थे बट यह अपने कुछ लोगों को हायर कर लिया लोकली लूज़ी सुपर्वाइज नहीं कर रहे हैं कुछ आप देखो कि जैसे ब्राजील काली कॉलनिस थी वह प्लांटेशन एकॉनमी पूरी एकॉनमी बेस्ट थी जहां पर वो मेट्रोपॉलेटिन एक मेट्रोपोल सिविलाइज़ेशन मतलब स्पेंग के रिए प्रोडक्शन कर रहे हैं हम तो जब ब्राजील की बात सम्च करते हैं तो इस ताम पर बहुत ज्यादा प्लांटेशन एकॉनमी हो रही थी साथ की साथ आप देखेंगे न स्पेसिटिकली प्लांटेशन और माइनिग में सब प्लांटेशन इन माइन अमेरिका में देख रहे हैं शूगर और स्वेरी की अगर देखें तो वह कहीं ना कहीं बहुत बहुत लंबे समय से यह बिंग डेशुगर रिस्पॉंसिबल था अगरी कॉच्छ लेड़ी के है फिर्द जो ट्रीडी ऑफ टाड़िस थी वो हम देख रहे हैं और इस टाइम पर उसकी बहुत ज़्यादा डिबेट होने लगती है इसकी होडिंग इसकी पास कितनी रहे घी हम देखते हैं इससे संवेर प्रॉसस ऑप को रहा था गीजब स्लेवरी कहीं ना कहीं बहुत दूर के रीजन से transport करके Europeans अपनी plantations बनाया जा रहे थे तो this is something a very long process और this is the entire process of colonization जो हम colonization की बात करते हैं तो यह slave trade पे ही बेस था negros कही न कहीं इस पूरे social or Atlantic islands का important role play करते हैं अब हम बात करें influx of slaves basically यह जो time period है आप यह बहुत देखेंगे कि free labor human farmers इस time period पे आ रहे थे जो American colonies में बहुत जरूरी थी साथ की साथ आप देखेंगे sugar tobacco cotton repimento gangs कही न कहीं यह responsible थी continuous labor sugar plantation के लिए यह continuously देखो कि इन सबको यह कौची जगाएं थी जो produce कर थी and that further seeded and gave the negro slaves giving them a best option negro slaves ऐसा बन चुक्या था चीप था पूरी कंट्री में आप कहीं भी ट्रांस्पोर्ट लंबा जरूर है इनको trader travel कराना पर आपने एक बार इनको travel कराया तो यह आपका यह best पन जाता था ठीक है उसके बाद हम देखते हैं कि further आप इसमें अलग अलग चेंजेस देखने को मिल रहे थे यह अलग अलग चेंजेस अब समझने की कॉलनाइजेशन से हमने देखा कि स्लेवरी स्लेवरी बहुत रस्वांसिबल थी साथ में हम देखो कि बारबरा सौलो बात करते हैं कि यह सब चीजें यह डिनाई सकते श्लेवरी और कोलोनल डेवलपमेंट की कही ना कही एक सिजेंटल नहीं है इस इसी प्रोसेस दो चुकि जब कोल्यद काने निकले वो तब हुने क्या चाहिए थे उनको स्लेव्ट निकले और स्लेव के मिलने से अम देख रहे हैं अबांडेंट अमाउंट में हमें ऐसे एक्सपेडिशन और एक्सपेडिशन करने को देखने को मिलती है शुगर में देखेंगे कि यूर्पीस कहीं न कहीं एक प्रॉफिटेबल उनको क्रॉप्स मिल रहे थे श्रेश्म रहे थे और एक नई स्लेफ लेबर फोर्स की आपको मिल रा है कि आपकी जितने में इंटराशनल कापिटल संसेंटा वह देखते है इनहीं के कारण शुरू होताय वेलेंस फ्रीन बाहते हैं कि कहीं ही कहीं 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 कैपिटलिसम को एक सिंगा सिस्टम नहीं है यह स्लेवरी से शुरू होता है isn't something कि कैसे exploitation करा जा रहा था कि वेजलेब अब बाहर निकले हो colonies दूसरे land को हत्याना उसके पर रूल करना रूल के साथ अब दीसरी चीज़ automatically well and stream मानते हैं कि slavery ऐसा role play कर रहा था कि capitalism आ रहा था और free labor wage labor उसको exploit कैसे करना है तो colonial exploration हुआ उसमें slavery आई और उसने capitalism की एक शुरुबात कर दी रॉबर्ट फोगेल एंस्टेनल एंगरमें कहते हैं कि इस ताइम पिरिट में हमें quantitative techniques यह चीज दे थी जिससे कि economic history में अगर हम देखे क्लेम की जा रहे थी कि कैसे American slave जो population है यह plantation है वो capitalist enterprise को हतिया पारे थी तो अब हम देखे कॉलनिजम और स्लेवरी का जैसे कि अभी बात कर रहे तो relation है और एक capitalism industrialization की तरफ लेखे आने लिए बट जब बहुत ज्यादा हम देख रहे हैं कि दास एक दास संभवता बढ़ती गई तो कुछ ऐसे negative comments negative framework कुछ literature ऐसा लिखे जाना लगा जो बात करने लगा कि अब यह slavery को खतम करो पहली बत तो जो colonies आगे बननी पाई थी तो वह देख रही थी कि यह colonies इसलिए प्रॉस्पर कर पारें कि slavery है दूसरी तरफ हम देख रहे थे कि specifically being a moral duty slavery कहीं ना कहीं एक ऐसा atrocities dominations और सिरफ आम देख रहे हैं कि लोगों का जो नुचला तत्व है उनको कैसे उनके ऊपर पावर जमाने की लिए बात हो रही कि थॉमस होप्स का स्ताइम मिल atención काम आता है लेविथियं जो प्रेजंट करता है एक society की neutral society जहां पर सब एकवल हैं होई भी मछेटी स्टेश वी आर और से पर आप ऑफ सोशल कंट्रक्ट मचे एक सैटीम उप सोशल कंट्रक्ट हो जो आपने ruling society की बनाई है वो हमार हमने बनाई है क्योंकि हमने चूज किये कि आप हम पर रूल करो और आप हमें प्रोटेक्शन राइट्स दोगे तो ऐसी चीज़े आने लगी तो इससे सम्धिंग स्टार्टेट विद फ्री विल फ्री मैन यह सब चीज़े उसलेवरी की शुरुषान कर रहे है अब अब करतें दो हमें करते था हिंग गयर आपकेयों के साथ-साथ दूसरी अटिविटीऊ वेलेश्टीच कया थे है capitalist economy के लिए Mediterranean economy हो रही थी कोई किस्टी दोर जो यह पूरी HKL आती है this is somewhere the economic but आप हम यह नहीं भूल सकते कि this is crusade that lay out the religious and the political aspects as well तो यह सब चीज़े कही ना कही एक दूसरे से यह कोई एक कारण नहीं बन रहा था इसके अलग-अलग हमें कारण देखने को बनते हैं sometimes this is also part of अब जब imperialism हो रहा था that means imperialism मतलब आपने दो culture भी exchange हो रहे होते हैं तो imperialism में बात करते हैं तो ecological imperialism भी हो रहा था सिरफ दो culture एक political gold god glory थी जी नहीं थे बट ऑल्सों देखते हैं कि infectious disease और इन सब चीजनों की भी भाई यह चीजे फ्याल रही थी अब Europeans कहीं ना कहीं क्या वह रहा था because they are the ones जो वह new crops इन सब चीजनों के चलते हैं जब बेसिकली वह अमेरिका के सब इंडियन के साथ इंडियन के साथ लिक कांटिनुस्टी सीटिस ऐसे disease होने लग जाती है जो एक इंपर्टेंट इथियासका रहा एलफट क्रॉस भी वह कहते हैं कि अमेरिका कही ना कहीं बहुत ज्यादा एफेक्ट करता है युरोप को और इवन युरॉप करता है अमेरिका को दोनों इक दूसरे को इसने सम्वें हम देख रहे कॉलंबियन इसको बोलते हैं युके से इसे क्षेंग हो रही थी आझाय क्षेंशच ने की गुंपरीयोर्ट करते हैं अब लिए पिरेंट्सरेंग आपि रही थिए। ़ो अम्टांस थी कुछ आप रेखेंगेक्ट है और कुछ रिख रही थी जो बहुत ज्यादा हानि कारक को दिसी की जा रहे है अब क्रॉप्स कई ना कई ओल्ड और न्यू वर्ड जो आपका अमेरिका है इसको बोला जाता था न्यू वर्ड कॉर्टन कोकोनट डॉक यह यह कुछी चीजे थी जैट इस समय जो आपको यूरोप बहुत लिमिटेड क्रॉप्स के साथ रह रहा था बट जैसे इसे उनका लाइफ स्टॉक बढ़ता है पॉपुलेशन बढ़ती है तो वह अमेरिकन की डिजीज है अमेरिकन की इंफेक्शिंस है वह उनकी हैबिट्स को नहीं कर पाते यह स्पैसिफिकली यूरोप में एक औल्टोगेदर डिफरेंट क्लाइमेट है इन दे वेंट तो अम सब्सक्राइब करनेटिंगें इंटो देर बॉडी तो इससे कही ना कहीं जो वेजिटेशन है खान पान है उसमें बहुत जादा तकलीफ हो रही थी बट दो इससे हम देख रहे हैं कि एनिमल्स के उपर बहुत जाद जाद और सारीमन बींग पॉपुलेशन पे बहुत किया बट इसके साथ साथ येलो फीवर, smallpox, measles, plague, chicken box, malaria ये सब फैलता गया जितनी भी आप देखेंगे कि colonies और conquest करते-करते new world में हम देख रहे हैं एक attraction बन गया land का, farms का और plantation of new colonies की नहीं-नहीं colonies की plantation भी शुरू होती थी अब अमेरिका में हम देख रहे हैं native population कहीं नहीं कहीं and there somewhere amelendium or African slaves का भी displacement हो रहा था, इस सब कारणों से African slaves हैं वो खतम हो रहे थे, again that somewhere economic effect ये बहुत देता है, but still we have another developments as well, इस ताइम पीरिट पे आर्ट और अर्खिटेक्चर बढ़ने लगया, जैसे कि Shakespeare, Tapis, E. Spencer, Work, Fairy Queen, ऐसे काम भी आरके black slaves के उपर paintings, context लिखे जाने लगे, तो कहीं नहीं black slavery abolish करने की बात आने लगी, slavery के उपर हम देख रहे हैं, text architecture की उनके उपर लिखने जाने शुरू की, European life में important देखते हैं कि एक एक कुछ important centers बन जाते हैं, क्योंकि although there are certain disease, बिमारियां फ्रेल रही थी, but ये diseases के कारण हम देख रहे हैं, diseases सिरफ नहीं थी, जो entire exchange है, वो बहुत important help out कर रहा था, पी जनू ये phrase यूज करते हैं, कि कही ना कई जितने भी Spain के core areas थे हम central areas की बात करें, वहां आप इसे बहुत अच्छा revenue create हो रहा था, वेलें स्ट्रीम में बानते हैं कि कही ना कही हम देखे, Spain एक profit की machinery properly नहीं create कर पाता, and that is somewhere जो इनका decline है, वो कारण बन जाता है, ठीक है, अब इस decline के कारण में हम देख रहे हैं, और भी बहुत सारे demands आ रही थी, जो scholars इस पू को पहले होते हैं बहुत सारे, क्या सवाल उठने की जूरत है कि हमें पूंजी वालत के रस्ते पे क्यों नहीं हो गया, क्यों नहीं हो गया, इसे बहुत सारे historians हैं, जी एच, ऐलिएच, चार्स भी, वो मानते हैं कि कही ना कहीं imperialism ने help out किया, कि अमेरिका की silver को finance करने में, प ट्रेड थी, कॉलमीज थी, तो उनसे automatically वो expand हो रहे थे, economic relations बढ़ रहे थे, but economic relations के साथ साथ हमने देखा कि कई ना के disease इनकों खराब कर रहे थी, और एक टाइम पे अपने जो हमने पहले भी पढ़ा कि जो इनका division था, वो इसको proper maintain नहीं कर पा रहे थे, इस प्रेमियार्स इसक अनदर आप देखेंगे, पॉर्मराइंस का perspective है, वो मानते हैं कि इस टाइप दिरेट पे colonialism and slavery कही ना कहीं बो दोनों बहुत important role play करते हैं industrial capitalism में, एक नई industry, industrial growth की चुरवात करने में ये important role play कर रहे थे, दो हम देखती हैं कि बहुत कोई एक specific unlimited quest नहीं रहता, अगर हम देखें क कि इस टाइप दिरेट पे कोई भी proper आपको हमें नीती नहीं मिल रही है, बहुत सारे causes हैं, बहुत कुछ है, बट जो development है East Asia की to the great divergence, जहां से ये दोनों हम देख रहे हैं great divergence, आपका ये दोनों हमारी East and West का division जो हो रहा है, East Asia कहीं ना कहीं specifically America become an important capitalist economy as comparatively to the East, जो इतने capitalism पे नह सब कुछ देखते हैं, जितना भी है, विद इस कोनलील वाइज़स आप स्टाटेड विदी Eurocentrism, कि पूरे वोल्ड को हम कैसे देखने लगे, European की नजर से, आज आप देखें कि America की कितनी सारी colonies Europe के नाम से हैं, इंडिया में, East Asia, East बन गया, and then Far East बन गया, जो जो भी है, वो Capitalism पहले भी था, वहां, पर Europe पहले भी बैकवर्ड था, ऐसे नहीं है, कि इस सम्वेर Colonies के से हुआ, तो पहले भी Proto-Capitalism की Phases थे, जो नौन-Eurocentric, जो European की Lens से नहीं देखते, वो इत्यासकार मानते हैं, कि इस Time Period पे ऐसा नहीं था कि सिरफ Colonies के कारण, इन्होंने Oppression किया, बट बहुत सारी Common Humanities थे, बहुत सारे Other Fuses भी थे, जो Emerge हो रहे थे, Global Interaction हो रहा था, इस Time Period पे, that we cannot deny, Overseas Exploration हुआ, तो सब एक दूसरे से मिलके आने लगे, उसके साथ साथ हम देख रहे हैं, कि जो Oppression हमें देखने को मिलता है, Enslavement, African Slavery आने लगी, इस Slavery के साथ साथ, बट हम देख पा रहे हैं, कि नए रूट्स खुलने लगे, New World की Discovery हो पाई, और कि तो आर, और हम देखे हैं, Multi-Factor Transformation, Culture, Society, Politics, इन सब में एक दूसरे पे अक्कति पाया, और बाया और बाया क्या है, कि जो 59,60 खुलने लगे, जो 60 खुलय को श्वलाट नेय। ओस आथ हूथ जा। पाई को आर,ीज आने, मैं मैं पूस्टो धिख सक्वा종, Smith,ğa Heard, आने, तो और को आस्वा आ bestimmte दूस ako, कुल देख आ सूमक्ते देना, तो विसस्व